नमस्कार, सलाम और जूले, मैं हूँ सुनम वंग्चुक लदाक से, आप में से कुछ लोग हमें जानते होंगे हमारे शिक्षा सुदार के कामों के बारे में, या फिर परियावरन के काम में, आइस तूपा आर्टिफिशल ग्लेशर जैसे कामों के लिए, या फिर आई लिव स जो की साधा जीवन अपना कर क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए लोगों को प्रेरित करती है, मगर दोस्तों, आज मैं इन चीजों के बारे में नहीं, बलकि आप लोगों को एक बहुत ही जरूरी संदेश देने के लिए आया हूँ, जो की चीन और भारत के बीच अभी ज जो पहाडियां हैं, उनके पीछे, नोबरा और चांगतां के वो इलाके हैं, जहां पर ये तनाव बढ़ता जा रहा है, हजारों सैनिक वहां ले जाए जा चुके हैं, सुनने में आया है, चीनी वायुसेना के जहाज भी वहां तैनाद किये गए हैं, और एक गंटे पहले भ सो जाते हैं रात को कि सैनिक इसका जवाब दे देंगे, मगर मैं आज आप लोगों को ये जरूरी बात बताना चाहता हूं कि इस बार सिर्फ सैनिक जवाब नहीं, दो तरपा जवाब हो और उसमें नागरिक जवाब भी हो, तो आप जैसे नागरिक दिल्ली, मुंबई और बैंगलोर और अनेक शहरों से क्या कर सकते हैं इसमें, ये समझने के लिए पहले हमें समझनी होगी चीन की ये हरकत और वो ऐसा क्यों कर रहा है, आपने देखा होगा कि ये सिर्फ भारत के साथ नहीं हो रहा है, बलकि पिछले कई हाफतों से चीन ये दक्षिन चीनी सागर म वियतनाम, ताइवान और अब हॉंग कॉंग के साथ भी छेड़ खानी कर रहा है, और मेरा ये विशलेशन है कि वो ये सब किसी देश के साथ दुश्मनी के वज़े से ज्यादा अपने अंदर की समस्याओं को सुलजाने के लिए कर रहा है, आज चीन को सबसे बड़ा डर है तो अपने जंता से डर है, उनकी 140 करोड की आबादी जो की एक बंदवा मजदूर की तरह बिना मानवादिकारों के चीनी तानाशा सरकार के लिए काम करते हैं और उसे धनी बनाते हैं, जब वो नाराज हो जाए तो फिर एक क्रांती की सी परिस्तिती बन पड़ती है और इस इसे चीन बहुत डरता है, आज कोरोना के प्रकोप के बाद चीन में फैक्टरियां बंद हैं, एक्सपोर्ट्स बंद हैं और बेरोजगारी 20% तक बढ़ चुकी है, लोग बहुत नाराज हैं, क्रांती हो सकती है, तखता पलट हो सकता है, इसलिए चीन पडोसियों से दुश उननीस सो भासट में जब भारत के साथ जंग की, तो वो जंग भी उसने अपने जंता को संभालने के लिए की थी, तब चार साल का आकाल और भुक मरी हुई थी, और इससे द्यान हटाने के लिए ये जंग की थी, चीन के लिए अपनी जीडीपी और जो खुशाली है, उसे बढ़ाते रहना बहुत ही जरूरी है और जिस दिन जीटीपी गट जाए, वहां की जनता क्रांती के लिए तयार है, मैं तो कहता हूँ कि इस बार भारत की बुलेट पावर से भी ज्यादा वॉलेट पावर काम आएगी, जो नागरिक पैसा खरचते हैं चीन के सामान को खरी पांच लाख करोड के सामान खरीदते हैं और फिर ये पैसा आगे जाकर हमारे सीमा पर हत्यार और बंदूप बनकर हमारे सैनकों के मौत का कारण बन सकती हैं तो इसलिए अगर हमारे देश के 130 करोड लोग और 3 करोड जो भारतिये बाहर के देशों में हैं सब मिलकर भारत मे और बलकि दुनिया भर में एक boycott made in China movement या अभियान शुरू करते हैं तो आज दुनिया भर में चीन के परती रोश है हो सकता है कि सारी दुनिया साथ आए और इतने बड़े स्तर पर चीनी व्यापार का boycott हो कि चीन को जिसका सबसे बड़ा डर था वही हो यानि कि उसकी आर्थ व्यवस्ता डगमगाए और उसके जनता रोश में आए विरोध और तखता पलट और अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो कितनी बदनसीबी की बात होगी भारत के लिए जरा सोचिए एक तरफ हमारे सेना सीमा पर जंग लड़ रही होगी और दूसरी तरफ हम आप चीनी सामान मोबाइल से लेके कंप्यूटर कपड़ों से लेके खिलोनों को खरीद कर उनकी सेना को पैसा बेज रहे होंगे चीन की सेना को ये तो हुई हार्डवेर की बात दूसरी तरफ हमारी युवा चीनी सौफ्टवेर अप्स गेम्स जैसे टिक टॉक चैरिट इन सब में मस्त उन्हें दूसरी तरफ से करोडों करोडों का पैसा बेज रहे होंगे तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम एक नागरिक जवाब जरूर दें और इसे एक अभियान बनाएं ग्लोबल मुव्मेंट की तरह ये बाइकोट मेड इन चाइना का जो अभियान है वो बारत के लिए भी एक वरदान साबित होगी जैसा कि हमारे प्रदान मंत्री ने एक विजन हमें दिया था स्वाव लंबन का सेल्फ रिलाइंस वो तब हो सकता है जब हमारी अपने उद्योग फले फूले हैं और जब हम बाइकट करते हैं इन सामान का तो अपने देश के उद्योग का उतपाद का हम प्रियोग करेंगे और उससे मजदूरों को रोजगारी मिलेगी और सारा देश खुशाल होगा बजट होगा कि हम और अच्छी तरह से टकर ले सकें सीमा पर भी तो इसके लिए मैं आप लोगों से अपील करता हूँ कि जहां तक एप्स और सॉफ्टवेर की बात है तो हमारे युआउं को एक ह हमारे अपने देश से और बाहर से विकल्प निकलने तक तो उसे हम एक साल के अंदर कर सकते हैं तो यह हम ना सिर्फ अपना प्रतिग्या करें बलकि सौ और लोगों को इसके बारे में समझाएं शेयर करें सोशल मीडिया पर और हमारी जो मीडिया है वो जनता तक देश के को आने कोने तक पहुंचाए और जैसे ही इसका असर दिखने लगेगा इंटरनेट से एप्स लाखों में करोडों में अनिंस्टॉल होंगे तो चीन को संदेश साफ जाएगा और यही एक तरीका उसे मेज पर पहुंचा सकती है जहां पर की बात चीत हो शांती की तो जाते जाते मैं यह बता दूँ कि मैं क्या करने जा रहा हूं इस फोन पर जो भी चीनी एप्स हैं उन्हें तो मैं एक हफ्ते में हटा रहा हूं बिलfrage यह फोन जो कि चीन में बना है इसे भी मैं एक हफ्ते में अपनी जिन्दगी से अलग कर रहा हूँ और एक साल के अंदर हर वो चीज जिस पे Made in China लिखा है उसे जिन्दगी से निकालने जा रहा हूँ हमें चीन से चीनी लोगों से कोई समस्या नहीं है चीनी सरकार और उनकी रवईयों से समस्या है जब तक चीन में परिवर्तन ना हो हमें ऐसा करना होगा और आप लोगों से मैं अपील करता हूँ कि आप अपने शहर में अपने महले में ऐसे इवेंट्स करें जहां लोग पर तिग्याएं करें कि चीनी सामान का बहिशकार करें जब तक चीन में परिवर्तन ना हो मैं सालों से कहता रहा हूं कि एकीसवी सदी में देश के लिए जान देने की नहीं बल्कि जिन्दगी देने की जरूरत है लदाक में बढ़ते हुए ये देश के लिए जान देने का अक्तारोगार बहुत देखा और जहा एक तरफ मैं सलाम करता हूं उन लोगों के लिए उन लोगों को जिनोंने देश के लिए जान दिया मगर इस 21 सदी में मेरा ख्याल है कि देश के लिए जान देने की नहीं जिन्दगी देने की ज़रूरत है तो आप भी निबाईएगा अपना रोल जैहिन